तंदूरी बटेर सर्दी में अगर तंदूरी बटेर नहीं खाई तो क्या खाया ऐसी शांदार जानदार मज़ेदार रेसिपी जो बनी है छोटी छोटी बटेर से जिने साधारन भाशा में या इंग्लिश में कॉमन कोईल या जैपनिस कोईल भी कहते हैं आज चल इसकी फार् ले शैनल पे नाइफन कामरा पे तो मैं तक्रीबन आज पांच बेटेर लूँगा और उससे पहले को की तंदूर का बनाना है आज एक आइटम तो हम क्या करेंगे उसका मेरेनेशन त्यार करेंगे सबसे पहले सरसो का तेल इसे गरम करके ठंडा पहले से कर लिया है ताकि और अब बारी है साब ये दही की ये दही को बांधा हुआ है तो हंक करड़ है इसका पानी निकल गया है इसने एक दम चीज की तरह टेक्श्यर हो जाता है इसका ये है हरी मिर्च और पुदीने का पेस्ट ये हमने एक साथ करके रख लिया था ये बहुत ही ज़रूरी इस र इमिर्च और बारी कड़ू इमिर्च का टेक्शर बदल जाता है ये चला गया काला नमक काला नमक जरूर डालेगा भूलियेगा मत और ये थोड़ा सा सफेद नमक यानगी कॉमन टेवल सॉल्ट ये जो आप देख रहे हैं ये कबाब मसाला है हम पीसके रखते हैं इसकी रि जरूरी है और ये है निम्बू ये एक निम्बू के दो हम वेजिस आज इसमें डालेंगे इसको आप बारीक निचोड़ दीजे बीज नहीं जाना चाहिए बीच में खराबी हो दिया आप जानते ही होंगे तो बीज निकालके उसका जूस निचोड़ दीजे इस रेसिपी क डेको चे तो बटेर लेजिए चोटी सी बैड की एस सब ज़रा से हम गास लगा देंगे थिक्राद के आराम से जा सके से इन प्रोसेस हम तंदूरी चिकन में भी करते हैं प्रोसेस सेम है मेरिनेशन अलग है और बने भी तंदूर में और टाइमिंग का फरक होगा जल्दी पक जाएंगी इस बात का हम ध्यान रखेंगे अम मेरिनेशन इसके उपर हम लगा के इसे हम थोड़ी देर के लिए रेस्टिंग पीरेट पर जरूर रखेंगे तो आप जब तक रेस्ट नहीं करेंगे तो तब तक मेरिनेशन अंदर जाएगा नहीं क्लिंग रैप गंटे के लिए और ज्यादा से ज्यादा चार घंटे के लिए जरूर फ्रिज में रखेंगे इसके बाद जब आब इससे बनाएंगे तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा तकरीबन दो घंटे का वक्त बीच चुका है हमारी बर्ड्स यानि कि हमारी कॉमन कोईल हमारी ब हैं तो सब्सक्राइब कर दीजेगा पड़ी ख्रिपा होगी देखिए तंदूर में जब रसी बनती है तो पहली बात हेल्दी हो जाती है और बटेर वैस से भी बहुत हेल्दी बर्ड्स है और इससे अगर आप विंटर में खाएंगे तो बहुत ही अच्छा है देखिए ली परम ना हो उससे क्या होगा ना बर्ड्स जल जाएंगी है हमें बहुत धीमी आच में पकाना धीमे धीमे पकाना आप देख रहे होंगे तंदूर बिलकुल भी फ्लेम नहीं दिख रही है कोई भी रडड कलर नहीं दिख रहा धीमी आच में जब पकेगा तो तकरीबन चार म मॉइस्टर मिंटेन रहेगा इस बर्ड में अपना कुछ हार्डली एनी फैट है तो थोड़ा फैट तो पर से इप्लिमेंट हमें करना ही होगा और तकरीबन एनदर एट मिनिट्स के बाद आप देखेंगे यह लगभग तैयार हैं फिनिशिंग टट से इतना ही होगा इसके पर दुबारा से थोड़ा सा या बटर को बास्ट करेंगे या ब्रश करेंगे और दुबारा से तक्रीबन एक से हेड chilisyll बीट के लिए तंडूर में दुबारा डाल तएंगे तो टोटलब रसिपी का टाइं बे ittिंग अगर आप देखें तो बारा से चौदा मिनट में ए अंदर ये आराम से पक जाती है तंदूर का temperature मगर कम होना चाहिए ये इस recipe की खास बात है बर्ड छोटी है और इसके बाद एक hot grill के उपर नीचे कोला डाल के इसको serve करिए को जब धीरे-धीरे dripping उस कोल के उपर जाएंगी तो जो smoke का flavor आपकी बटेर के अंदर इंपार्ट करेंगी है आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है इस recipe को जरूर बनाईएगा और चटनी और हरे प्यास के साथ खाईएगा थोड़ा सा दही या क्रीम उपर से डालिएगा और निंबू के साथ मज़ा उठाईएगा recipe को like को subscribe करके जाईएगा मेरा नाम शेफ है आदारे तो